पाठ तीन। समय नियोजन। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि एक समय में एक ही काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और उस दौरान बाकी सब कुछ भूल जाओ। उनके ऐसा कहने से अभिप्राय लोगों को समय की महत्ता समझाना था। वे जानते थे कि समय का मनुष्य के जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। समय जितना बहुमूल्य और शक्तिशाली है, उसके समान संसार में दूसरा कुछ नहीं है। यह सभी वस्तुओं से, यहाँ तक कि धन से भी अधिक शक्तिशाली और अमूल्य है। समय है तो मान लीजिए कि जीवन है। यदि समय नहीं तो जीवन भी नहीं है। यदि एक बार यह हमारे हाथ से निकल गया तो फिर वापस लौटकर नहीं आता। इसलिए हर व्यक्ति को समय का सही उपयोग करना चाहिए। समय के संदर्भ में हमारे शास्त्रों में भी एक उक्ति बहुत प्रसिद्ध है कि पुरुष बली नहीं होत है, समय होत बलवान। अर्थात मनुष्य बलवान नहीं होता, बल्कि समय बलवान होता है। समय ही है जो अनुकूल होने पर मनुष्य से असंभव काम भी करवा लेता है। यदि समय प्रतिकूल हो जाए तो आसान सा दिखने वाला काम भी मनुष्य की पहुँच से दूर हो जाता है। समय के संदर्भ में विद्वानों और जानकारों ने अक्षरशः सत्य कहा है कि जो मनुष्य समय की अहमियत नहीं समझता, समय भी उस व्यक्ति की अहमियत को नहीं समझता। अगर हम समय को नष्ट करते हैं तो समय भी हमें बुरी तरह से नष्ट करता है। समय किसी की भी प्रतीक्षा नहीं करता। इस भाव को कबीर दास ने अपने दोहे में दर्शाते हुए कहा है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी, बहुरी करेगा कब? इस दोहे में कबीर समय का महत्व बताते हुए कहते हैं कि जो कल करना है, उसे आज ही कर लेना चाहिए और जो आज करना है, उसे अभी कर लो। कुछ ही समय में जीवन खत्म हो जाएगा, फिर तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे। यानी समय निरंतर चलने वाली क्रिया है। यह कब बदल जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। सभी कार्यों को करने का अलग-अलग समय होता है और उन्हें उन्हीं के समय के अनुसार कर लेना चाहिए। समय की अनदेखी अव्यवस्था को जन्म देती है। इससे हमारे कार्य अव्यवस्थित होकर जीवन में उलझन और परेशानियाँ उत्पन्न करते हैं। भगवान ने हमें समय रूपी बहुमूल्य उपहार दिया है और हमें इसका सही प्रकार से प्रयोग करना चाहिए। इस नपे तुले जीवन को हमें बहुत गंभीरता के साथ प्रयोग करना चाहिए। बेकार के कामों में हमें अपने सीमित समय को बचाना चाहिए, क्योंकि अगर हम बेकार के कामों में लगे रहेंगे तो बहुत सा समय व्यर्थ ही निकल जाएगा। इसके संदर्भ में एक कहावत बहुत प्रचलित है, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत।
इस प्रकार प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति समय के महत्व को समझता है। हमारा जीवन समय से जुड़ा हुआ है। उसमें एक पल की भी वृद्धि होना असंभव है। जिस देश के व्यक्ति समय के महत्व को समझ जाते हैं, वही देश समृद्ध और संपन्न होता है। समय के सदुपयोग से ही निर्धन व निर्बल मनुष्य संपन्न और सबल बन जाता है। समय ही मनुष्य को उसकी वास्तविक पहचान प्रदान करता है। यदि एक बार यह बहुमूल्य समय हमारे हाथ से निकल जाए तो यह हमेशा के लिए चला जाता है। फिर यह कभी लौटकर नहीं आता, क्योंकि समय हमेशा आगे की ओर चलता है, पीछे की ओर नहीं। हमारे दैनिक कार्य, जैसे स्कूल कार्य, गृह कार्य, सोने जागने का समय, व्यायाम या भोजन करना आदि समय के अनुसार निर्धारित होने चाहिए। हमें अपने कार्य बाद के लिए नहीं टालने चाहिए। हमें समय के महत्व को समझकर इसका प्रयोग रचनात्मक ढंग से करना चाहिए। समय का सही उपयोग हो, उसके महत्व को ध्यान में रखकर कार्य किए जाएँ, इसके लिए जरूरी है कि समय का सही तरीके से प्रबंधन हो। अगर हम समय के अनुसार कार्य करें तो समय प्रबंधन से जीवन में सफलता की संभावना कई गुणा तक बढ़ जाती है। उचित समय प्रबंधन ही हमें समय के सदुपयोग के लिए प्रेरित करता है। इसके द्वारा मनुष्य एक एक क्षण को बिना व्यर्थ गवाए इसे अपने लिए उपयोगी बना सकता है। अब प्रश्न उठता है कि समय का प्रबंधन कैसे किया जाए? समय का प्रबंधन करने के लिए प्रतिदिन की दिनचर्या या प्रतिदिन किए जाने वाले कार्यों को एक डायरी में लिखें। इससे आपको पता चलेगा कि आप अपने कार्यों को कितना समय देते हैं तथा कितना समय व्यर्थ कर देते हैं। किसी भी कार्य को करने के लिए समय योजना बनाकर कार्य करें तथा उसके अनुसार ही अपने कार्यों का निष्पादन करें। इस प्रकार समय का प्रबंधन हमारे प्रत्येक कार्य की प्राथमिकता को स्वयं ही तय कर देता है। याद रखो कि हम मनुष्य के जीवन में समय अति महत्वपूर्ण होता है और इसका सदुपयोग ही जीवन की उन्नति की कुंजी है। जो लोग समय का सही तरीके से उपयोग करते हैं, वे ही जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। इससे हमारे जीवन में समन्वय बना रहता है। संसार में जितने भी महान व्यक्ति हैं, उन्हें कई युगों के बाद भी हम याद करते हैं, क्योंकि वे समय के मूल्य को पहचानते थे। उन्होंने हर कार्य को समय पर करने की प्रेरणा दी। हाथ में बांधी जाने वाली या दीवार पर लगी घड़ी भी हमसे यही कहती है कि हमेशा मेरे साथ साथ चलो, क्योंकि इससे मनुष्य अपने जीवन के प्रत्येक क्षण को उपयोगिता के साथ जी सकता है। हमें उसके इस कथन का अनुपालन करना चाहिए।